नमस्कार दस्तो मैं अनुज आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल खेती बारी में कैसे हैं आप लोग मैं आसा करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे जहां भी होंगे स्वस्त रहें मस्त रहें और जबस जश्त रहें आज हम बात कि एक ऐसे अस्दी पौदे के बारे में जो हमारे गाउं में खेतों में और बगीचों में और खलियानों में आसानी से लगाये जा सकता है और हम उसका उप्योग अपने दैनिक गिवन में करके तमाम प्रकार से लाब उथा सकते हैं तो चरिए शुरू करते हैं हम बात कर रहे हैं लेमन ग्रास की बारे में जिसे हम अपने गाउं देहात में हरी चाय की पत्ती भी करते हैं दोस्तों इसकी औसदी गुड़ों की बात करें तो इसमें तमाम प्रगा के औसदी गुड़ पाया जाते हैं तो आप इस चनल पर अन तक बने रहें और पूरी वीडियो देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकाई मिल सकें और साथ में आप इस चनल पर अगर नए हैं तो आप इस चनल को सब्सक्राइब करें और सेयर करें ताकि हमारा उस्सा बढ़े लेमन ग्रास का प्रियोग आज और द्योगिक अस्तर पर दवाईयों के रूप में हो रहा है इसका रूम फ्रेसर बनाए जा रहा है और बहुत सारे किसान इसकी खेती करके लाखों रूपे कमा रहे हैं अगर आप हरी चाय की पत्ती को रात में सोने से पहले बीना दूत के साधा चाय बना के सिर्फ जिसमें साध या फिर चीनी और पानी होनी चाहिए और हरी चाय की पत्ती होनी चाहिए पीते हैं तो सुबह आपका सरीर बहुत ही फ्रेस मसूद करेगा यह मेटा बॉलिज्म को बढ़ा कर आपके वजन को कम करता है पेट से जुड़े रोगों को भी ठीक करता है जिससे हमारी पाचन स्थक्ती मजबूत होती है लेमन ग्रास यानी हरी चाय की पत्ती लेने से महिलाओं में मासिक धर्म के समय जिस पीड़ा और दर्द का सामना करना पड़ता है उसमें यह काफी मदद करता है और काफी कम दर्द होता है लेमन ग्रास एंटी आक्सिडेंट जिवानो रोधी गुड़ पायाते हैं इसमें एनायल जैसे गुड़ भी पायाते हैं इसलिए यह विभिन प्रकार के दर्द में भी लाब करता है लेमन ग्रास जोडों के दर्द और मास्वेशियों के दर्द में भी लापकारी होता है यह स्ट्रेस यानि तनाव चिंता में भी काफी लापकारी उसदी मानी आती है और मज़े की बात यह है कि यह असदी होते हुए भी स्वाद में काफी डिलेशियस यानि स्वादिश होता है यह सरीर से विशागत पतार्थों को नश्ट करता है और सरीर को सुक्ष करता है इसमें सरीर की सुन्दता बढ़ने की भी सक्ति होती है यह सरी में पड़े जुरियों को भी खत्म करता है यह हमारे इम्मून सिस्टम को यानि रोग प्रतिरोधक्षमता को भी बढ़ता है जिसमें सर्दी खासी जुकाम में भी अरहात करता है और इससे ठकावड भी दूरुती है इसमें पाय जाने वाले एंटी आउक्षिडेंट गुड कैंसर होने वाले खत्रों से भी हमें निजात दिलाता है लेमन ग्रास एंटी सेप्टिक गुडों से भरपूर होता है यह दिमाग को तेज करके ठकावड को दूर करता है किसान भाईयों आप हरी चाज की पत्ति का उपयोग नीम की पत्ति के साथ मिलाकर जैविक कीट नासक भी बना सकते हैं दोस्तों क्या आपको पता है हरी चाज की पत्ति का तेल निकाल जाता है जो बहुत महगी बिक्ति है और विभीन प्रकार के दवयों में इसका उप्यों किया दता है तो दोस्तों आप भी लेमन ग्रास यानि हरी चाह की पत्ती का प्रयोग अपने देनी जियूर में करके तमाम प्रकार से स्वास्त लाब उठा सकते हैं और अगर आपको पता होगा कि आज कर लेमन ग्रास हर जगें ऑनलाइन भी मार्केट में उप्लब्स है और हमारी जो सहरी भाई हैं उनसे भी मेरा यह अनुरूद है कि वो अपने च्छतों पे अपने गंबलों में लेमन ग्रास लगाएं और उसका उपयोग करें तो इसी साथ यह वीडियो पूरा होता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और कमेंट करें बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा धन्यवाद